Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2014 में आई हुई action thriller movie John Wick chapter one को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। ये मूवी आपको amazonprimevideo पे देखने को मिल जाएगी। हमें यहाँ पे मूवी की स्टार्टिंग में ही मालूम चलता है कि JOHN WICK ने अपनी वाइफ हेलेन को एक टर्मिनल कंडीशन की वजह से लूज कर दिया है और हम यहाँ पे उसको अपनी वाइफ के फ्यूनरल में ही देखते हैं, जहाँ वो बहुत ज्यादा डिस्टॉर्टेड, सैड और डिस्टर्ब्ड लग रहा होता है। जिसके बाद वो घर आता है तो उसको एक पार्सल आता है और साथ ही में एक लेटर होता है। हमें यहाँ मालूम चलता है कि उसकी वाइफ के तरफ से वो पार्सल है और उसमें एक छोटा सा बीगल का पपी होता है जिसका नाम होता है डेजी। और उस लेटर में लिखा होता है उसकी वाइफ ने कि वो जानती थी कि वो जल्दी मरने वाली है, तो उसने यहाँ पे इस पपी को उसके लिए चूज करा है और उसने उसका नाम डेजी रखा है और वो चाहती है कि वो उसका ख्याल रखे। दोनों के बीच में हम बॉन्ड होते हुए देख पाते हैं धीरे धीरे। और एक दिन की बात होती है जब जॉन यहाँ पे डेजी को लेके जाता है पेट्रोल पंप में और वो लोग सारा टाइम साथ में घूम रहे होते हैं। मगर जब वो लोग पेट्रोल पंप पे होते हैं तो वहाँ पे उसको कुछ रशियन गैंगस्टर्स आते हैं और उसको बोलने लगते हैं कि वो उसकी गाड़ी खरीदना चाहते हैं। मगर जॉन यहाँ पे उनको बोलता है कि वो अपनी गाड़ी नहीं बेचने वाला और वहाँ से वो चला जाता है। हमें यहाँ पे मालूम चलता है कि वो जो लोग थे उनमें से जो उनका लीडर था उसका नाम था ओसेफ, क्योंकि यहाँ पे वही लोग वापस से हमें दिखाई देते हैं जब वो लोग जॉन के घर में आते हैं, ब्रेक इन करते हैं, उसकी गाड़ी तो चुराते ही चुराते हैं, जॉन को भी बहुत मारते हैं और साथ ही साथ डेजी जो होती है उसको जान से मार डालते हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि यूसेफ यहाँ पे वो जो गाड़ी उसने चुराई है वो लेके एक दुकान पे जाता है जहाँ पे वो चाहता है कि गाड़ी का जो आइडेंटिफिकेशन नंबर है उसको बदल दिया जाए। और वो जो शॉप होती है वो एक ऑरेलियो नाम का आदमी होता है, वो उसको ओन करता है। तभी हमें ये भी मालूम चलता है कि जॉन का भी जान पहचान होता है ऑरेलियो से और वो पहले ही आके उसको अपनी गाड़ी के बारे में सब कुछ बता चुका होता है और ये भी कि उन्होंने उसके डॉग को भी मार दिया है। और जब यहाँ पे यूसेफ आता है अपनी गाड़ी का नंबर चेंज करवाने के लिए तो यहाँ ऑरेलियो गाड़ी को पहचान जाता है और यहाँ पे उल्टा वो ओसेफ को ही मारता है, जिसके बाद उसको अपनी दुकान से भी बाहर फेंक देता है। जब यहाँ पे जॉन वापस आता है ऑरेलियो के पास उसकी दुकान पे तो वो उसको बताता है कि यूसेफ जो है वो एक्चुअली में बेटा है we go का, जो यहाँ पे हेड होता है रशियन क्राइम सिंडिकेट में, जो एक्चुअली में न्यूयॉर्क सिटी में बेस्ड है। आगे हमें मालूम चलता है कि ऑरेलियो यहाँ पे we go को कॉल करके उसके बेटे की सारी हरकतें बता रहा है, जिसके बाद वो अपने बेटे को बुलाता है और उसको पूछता है कि तुमने क्या किसी की गाड़ी चुराई, जिसमें वो बोलता है कि हाँ शायद मैंने चुराई है, मगर वो आदमी मेरा क्या ही बिगाड़ लेगा। और ये सुनते ही we go यहाँ अपने बेटे को बहुत मारता है, जिसके बाद वो उसको JOHN WICK के बारे में सारी चीज बताता है।
वो यहाँ पे उसको बताने लगता है कि एक्चुअली में JOHN WICK पहले बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्शनली अच्छा असासिन हुआ करता था, जिसका निकनेम था बाबा यागा, और वो खुद उसके लिए इतने इंपॉर्टेंट असैसिनेशंस कर चुका है जिसकी वजह से उनका जो पूरा यहाँ कार्टेल है वो एस्टेब्लिश भी हो पाया है। वो यहाँ पे अपने बेटे को JOHN WICK के बारे में ये भी बताता है कि वो एक्चुअली में असैसिन तो है ही, मगर जो लोग असैसिन को मारते हैं वो बुगी मैन होते हैं, और JOHN WICK यहाँ पे असैसिन्स तक को मार डालता है तो वो बुगी मैन से भी ऊपर हुआ और उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। यहाँ पे वो एग्जाम्पल भी देता है कि जब जॉन हेलन से यहाँ शादी करना चाहता था तो उसने उसको एक इम्पॉसिबल सा टास्क दिया था जहाँ पे उसको बहुत सारे मल्टीपल असैसिनेशंस करने थे एक लिमिटेड टाइम पीरियड में, और यहाँ we go को लगा था कि जॉन नहीं कर पाएगा, मगर जॉन ने वो इम्पॉसिबल टास्क तक कर दिया था उसी टाइम फ्रेम के अंदर। जिसके बाद we go यहाँ पे जॉन को कॉल लगाता है जिससे कि वो अपने बेटे को बचा सके और उसको बोलता है कि बच्चा समझ के उसको वो माफ कर दे, मगर यहाँ पे जॉन ऐसा करने के लिए मना कर देता है। अब ऐसा होने के बाद we go यहाँ पे बारह लोगों को उसके घर भेजता है उसको मारने के लिए, मगर बात उल्टी पड़ जाती है क्योंकि यहाँ पे जॉन बारह के बारह लोगों को मार डालता है, जिसके बाद वो अपने कुछ लोगों को बुलाता है और प्रोफेशनली उनकी जो डेड बॉडीज होती हैं उन्हें रिमूव करवाता है। ये चीज we go को जब मालूम चलती है तो वो देख के नहीं लग रहा कि बहुत सरप्राइज्ड है इस चीज से, और वो यहाँ पे दो मिलियन डॉलर का बाउंटी JOHN WICK के पीछे लगा देता है। साथ ही साथ जॉन का यहाँ पे जो मेंटोर होता है मार्कस, उसको वो पर्सनली जाके उसको मारने का कॉन्ट्रैक्ट तक देता है। जिसके बाद हम देख पाते हैं कि जॉन अपने आप को कॉन्टिनेंटल होटल में चेक इन कराता है और वो ऐसा होटल होता है जहाँ पे बड़े-बड़े जो कार्टेल के लोग हैं वो वहाँ रहते हैं। मतलब कि चाहे आप दोस्त हो या दुश्मन, आप वहाँ रहते हो। मगर सबसे बड़ा यहाँ पे रूल ये होता है इस होटल का कि जो लोग उस होटल के अंदर हैं उस प्रीमाइसेस में वो लोग अपना कोई बिजनेस नहीं कर सकते। जैसे ही ये वाली बात we go को मालूम चलती है तो वो जो दो मिलियन का बाउंटी होता है उसको वो डबल कर देता है और ये बोलता है कि जो उस होटल में जाके रूल्स को तोड़ के JOHN WICK को मारेगा उसको अब चार मिलियन डॉलर मिलेंगे। अब यहाँ पे कॉन्टिनेंटल होटल का जो ओनर है विंस्टन, उससे मालूम चलता है JOHN WICK को कि यहाँ we go ने अपने बच्चे को बचा के एक नाइट क्लब में रखा हुआ है और यहाँ पे जॉन निकल जाता है उस नाइट क्लब के लिए जहाँ वो सबको मार भी देता है और यूसुफ वहाँ पे उसके गन पॉइंट पे होता है। मगर अनफॉर्चुनेटली we go का एक हेंचमैन होता है जिसके यहाँ बीच में आने की वजह से यूसुफ को उतना मौका मिल जाता है कि वो अपनी जान बचा के वहाँ से भाग सके। जॉन को यहाँ चोट लगी हुई होती है तो वो वापस जाता है कॉन्टिनेंटल होटल में जहाँ वो अपनी चोट को ठीक कर सके। मगर हमें यहाँ पे एक औरत को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है मिस पर्किंस। वो उसके रूम में स्नीक इन करके उसको मारने की कोशिश करती है, मगर मार्कस अपने तरीके से यहाँ पे जॉन को अलर्ट कर देता है जिसकी वजह से मिस पर्किंस का जो प्लान है उसको मारने का वो फेल हो जाता है और उल्टा JOHN WICK जो होता है वो पर्किंस को गन पॉइंट पे ले लेता है और उसको बोलता है कि वो एक ऐसी चीज बताए जिसके मालूम चलने की वजह से वो उसकी जान को बख्श दे। यहाँ पे पर्किंस we go का जो मेन फ्रंट है उसके बारे में बताती है, जिसके बाद जॉन उसको बेहोश कर देता है और उसका यहाँ पे एक असासिन दोस्त है हैरी, उसके बदौलत उसको छोड़ के वो चला जाता है। मगर यहाँ पे बात पलट जाती है, जब मिस पर्किंस को होश आ जाता है, वो अपने आप को फ्री कर देती है और हैरी को उल्टा मार डालती है। जॉन जाता है एक छोटे से चर्च में, जहाँ पे मेन जो चीजें होती हैं we go की, जैसे पैसे या इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, वो सारे वहाँ पे होते हैं और वहाँ पे जाके वो सबको मारने लगता है। वहाँ पे सबको मारने के बाद we go के यहाँ पे जितने पैसे होते हैं सब में वो आग लगा देता है, क्योंकि उसको मालूम होता है कि we go को अपने पैसों से कितना प्यार है कि वो वहाँ आएगा ही आएगा। और जब वो लोग वहाँ आते हैं तो जॉन उन पे गोलियां चलाने लगता है, मगर ऐसा करने के प्रोसेस में एक गाड़ी से उसको ठोकर लग जाती है, जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाता है। और जब उसको होश आता है तो वो अपने आप को एक कुर्सी पे बंधा हुआ पाता है, जहाँ पे we go उसको टॉन्ट मारता है कि उसको क्या लगा था कि अगर वो अपने पुराने लाइफ को छोड़ के आगे बढ़ेगा तो क्या वो ऐसा कर पाएगा। जिसके बाद इसके पहले कि जॉन मारा जाए, वहां पे मार्कस दोबारा से बीच में आ जाता है और ये मौका मिल जाता है जॉन को वहां से अपने आप को फ्री करने का। और साथ ही साथ वो we go के पीछे निकल जाता है और we go को जब यहाँ मालूम चलता है कि उसकी जान नहीं बचेगी तो वो यहाँ अपने बेटे का लोकेशन बता देता है, क्योंकि उसको मालूम होता है कि वहाँ पे उसके बेटे के साथ और लोग हैं जो उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। मगर उसका जो प्लान होता है वो बहुत ही बुरी तरह फेल हो जाता है, क्योंकि जॉन वहाँ उसके सेफ हाउस पे पहुंचता है और सबको तो मारता ही है, साथ ही साथ उसके बेटे को भी मार डालता है। पर्किंस को यहाँ पे मालूम चलता है कि मार्कस और जॉन स्टार्टिंग से ही कांटेक्ट में थे और ये बात वो we go को बताती है। तो we go यहाँ अपना बदला निकालने के लिए उल्टा मार्कस को पकड़ता है और उसको मार डालता है। जिसके बाद we go यहाँ पे जॉन को कॉल करता है और उसको बताता है कि उसने मार्कस को जान से मार दिया है और अगर वो इसके बात पे विश्वास नहीं कर रहा तो मार्कस की जो बॉडी है वो उसके घर में पड़ी है, तो वो जाके देख ले। जिसके बाद हमको दिखाया जाता है कि विंस्टन ने यहाँ पे पर्किंस को एक मीटिंग में बुलाया है, जहाँ पे वो उसको मार डालता है क्योंकि उसने यहाँ पे उसके होटल का रूल तोड़ा था जब उसने यहाँ पे हैरी को उस प्रेमाइसिस में मार डाला था। जिसके बाद विंस्टन यहाँ पे जॉन को कॉल लगाता है और we go का प्लान बताता है कि उसका प्लान है हेलीकॉप्टर लेके वहां से भाग जाने का। ये जानने के बाद जॉन हेलीपैड की तरफ चला जाता है, जहां वो we go के बचे हुए लोगों को तो मारता ही है और यहाँ पे we go और जॉन के बीच में इस मूवी का बेस्ट सीन दिखाया जाता है लड़ाई होते हुए। जिसके बाद we go अपना चाकू निकालता है उसको मारने के लिए और वो सरप्राइज हो जाता है देख के जब यहाँ पे जॉन खुद अपने हाथों से उसका नाइफ उसके हाथ से ही पकड़ के खुद को स्टैब कर देता है। जिसके बाद जॉन अपने आप को डिसआर्म करता है और बुरी तरह से we go को मारता है। अब यहाँ जॉन को चोट लगी होती है तो वो पास के ही एनिमल शेल्टर टाइप जगह पे जाता है, बेसिकली एनिमल क्लिनिक होता है, जहाँ पे वो कुछ इंजेक्शंस और दवाइयाँ लेता है खुद के वुंड्स को ट्रीट करने के लिए और उसका ध्यान वहाँ पे एक पिटबुल पपी पे जाता है जिसको शेड्यूल करा गया होता है यूथेनाइज करने के लिए। तो वो उस डॉगी को निकालता है वहाँ से और दोनों हार्बर के तरफ से वॉक करते हुए निकल जाते हैं। और वो जो आखिरी जगह हमें दिखाई जाती है मूवी के एंड में, वो वही जगह होती है जहाँ वो हेलेन के साथ मरने से पहले उसके आखिरी बार डेट पे आया था और मूवी यहाँ पे खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी का रिकैप पसंद आया हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.